उत्तर प्रदेश के किसान भाइयों के सामने सबसे बड़ी जो समस्या आती है वो गन्ना कटाई करने के बाद गेहूं की बुआई करते हैं, जिसके कारण लेट हो जाते हैं। और अगर लेट हो जाते हैं तो जो वैरायटियों की बुआई करते हैं वो लेट होने के कारण उत्पादन इतना अच्छा नहीं दे पाते हैं, जिससे किसान भाई गन्ना कटाई करने के बाद बुआई करते हैं तो उनको इतना बढ़िया फ़ायदा नहीं मिल पाता है। तो आज की वीडियो में दोस्तों ऐसी हम लेट वैरायटी के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिसकी बुआई अगर आप लेट करते हैं, लेट का मतलब अगर आप जनवरी के पहले सप्ताह तक भी कर देते हैं तब भी उत्पादन कम मिलने वाला नहीं है। ज़बरदस्त उत्पादन आपको उनतीस सड़सठ तीस छियासी जितना तो आसानी से मिल जाएगा और लेट बुआई करने पर इस वैरायटी पर कोई विपरीत प्रभाव नहीं पड़ता है। तो कौन सी वैरायटी है आपके मन में जिज्ञासा बन रही होगी, तो इसलिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे ऐसी वीडियो और भी आपको देखने को मिलती रहेंगी। बाकी जो वैरायटी दोस्तों है वो बहुत अच्छी है, इसलिए आप वीडियो पूरा देख लीजिएगा और तभी आपको समझ में आएगा कि इस वैरायटी में क्या-क्या खास चीज़ें हैं और उस आधार पर आप इस वैरायटी को लेट होने के बावजूद भी लगा सकते हैं। तो पहली चीज़ दोस्तों इस वैरायटी की जो खासियतें हैं वो हम बता देंगे और बीच में हम कहीं पर इसका नाम भी बताएंगे, जिससे आप वीडियो पूरा देख भी लेंगे। देर से बुआई करने के लिए काफ़ी अच्छी किस्म है, सिंचित क्षेत्र के लिए किस्म है, इसलिए अगर आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं दो सिंचाइयों से ही काम चल जाएगा, लेकिन अन्य क्षेत्र के रहने वाले हैं तो तीन सिंचाइयाँ तक आपको करने की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, असम और अन्य पूर्वी उत्तरी राज्यों के मैदानी और तराई इलाकों के लिए काफ़ी अच्छी किस्म है। इस किस्म के बारे में यदि अच्छाइयों की बात की जाए तो इस किस्म में अच्छाइयाँ बहुत सी हैं। नई प्रजाति है, कोई पुरानी किस्म नहीं है। इस कारण से ये किस्म जो है भूरा रतुआ जो लगता है उसकी रोग प्रतिरोधी किस्म है और अभी तक कोई रोग इसमें नहीं देखने को मिला है। और इसके साथ साथ अच्छी बात यह है क्योंकि अक्सर जो समय पर बुआई की जाने वाली किस्में होती हैं उनको अगर हम लेट बुआई करते हैं, देर से बुआई करते हैं, तो जो मार्च के बाद में अप्रैल जैसा समय आता है उस टाइम पर बहुत तेज तेज तगड़ी धूप पड़ने लगती है, जिसका विपरीत प्रभाव हमारे गेहूं पर पड़ता है। गेहूं बिना पकने के पहले ही पक जाता है, गेहूं का दाना सिकुड़ जाता है और उत्पादन 20 से 40% तक घट जाता है, जिसके कारण हम किसान भाइयों का नुकसान होता है। तो अगर आप इस वैरायटी की बुआई करेंगे तो ये तेज धूप को सहन करने वाली है, गर्मी के प्रति, हाई टेम्परेचर के प्रति सहनशील किस्म है, इसलिए ऐसी कोई टेंशन आपको इस वैरायटी में को लेकर के नहीं होगी, क्योंकि ये लेट वैरायटी इसीलिए तैयार की गई है कि इस पर अगर तेज धूप का प्रभाव नहीं पड़ेगा तो आपको निश्चित ही ये अच्छा उत्पादन दे देगी।
अब और भी अच्छी चीज़ें जो है वो भी दोस्तों बता देते हैं कि इस वैरायटी की हाइट जो है वो पचासी से नब्बे सेंटीमीटर तक है, यानी औसतन ऊंचाई का पौधा है। एक पौधे में 18 से 20 तक कल्ले निकल जाते हैं और जिससे जो है तने का मजबूत होने के कारण, बहुत ज़्यादा ऊंची फसल ना होने के कारण, जो अक्सर मार्च और अप्रैल में जो बरसात होती है उस टाइम पर जो तेज़ हवाएं चलती हैं तो उस टाइम पर आपने देखा होगा जो लंबी लाख वाली जो वैरायटियाँ होती हैं वो गिर जाती हैं और ये औसतन मध्यम ऊंचाई वाली है तो ये वैरायटी तना मजबूत होने के कारण गिरती नहीं है। अब आपको भी पता है अगर कोई फसल गिर जाती है तो उत्पादन जितना मिलता है काफ़ी कम हो जाता है, क्योंकि गिरने के बाद उसमें दाने ठीक ढंग से नहीं भर पाते हैं, जो उत्पादन के साथ साथ गुणवत्ता को भी ख़राब करते हैं। अब इस वैरायटी में गिरने जैसी समस्या आपको देखने को नहीं मिलेगी, इसलिए गुणवत्ता भी आपकी बनी रहेगी और क्वालिटी भी बने रहेगी, इसके साथ साथ उत्पादन भी आपका बना रहेगा। तो इस वैरायटी का नाम है DBW 107। DBW 107 इस वैरायटी से जो आपको उत्पादन मिलेगा वो अड़सठ पॉइंट सात कुंतल प्रति हेक्टेयर उत्पादन आपको मिलने वाला है, जो कि यदि हम एकड़ में बात करें तो 26 से 28 कुंतल के बीच में आपको ये वैरायटी पैदावार दे देगी, जो अक्सर उनतीस अड़सठ तीस छियासी की हम समय पर बुआई करते हैं तब जाकर भी इतना उत्पादन किसी किसी क्षेत्र में नहीं मिलता है। तो ये वैरायटी इस मामले में भी काफ़ी अच्छी है। बुआई के टाइम को लेकर के बात कर लेते हैं तो अगर आप लेट हो जाते हैं, लेट का मतलब अगर आप नवंबर महीने में बुआई नहीं कर पाते हैं गेहूं की और नवंबर महीने के बाद बुआई करना चाहते हैं तो दिसंबर से लगा करके और जनवरी के पहले पक्ष तक इस वैरायटी की आप बुआई आंख मूंद कर कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप लेट बुआई में इस टाइम पर बुआई करते हैं तब भी आपको ये इतना तो उत्पादन मिल ही जाएगी। बाकी दोस्तों अगर आप समय पर बुआई करना चाहते हैं तो दूसरी और भी वैरायटियां हैं, उनके बारे में काफ़ी वीडियो में मैंने जानकारी दी है और भी वीडियो में बना करके आपको इस टाइम पर बताने वाला हूं। तो कमेंट में अपनी राय दीजिए, आप किस टाइम पर बुआई करना चाहते हैं और अभी तक कौन-कौन सी वैरायटियों की बुआई किया है, कितना उत्पादन मिला है। बाकी दोस्तों उत्तर पूर्वी क्षेत्रों के लिए भी और जो अन्य क्षेत्र हैं उनके लिए हम वैरायटियों की बौछार करने वाले हैं, तो आप वीडियो रेगुलर देखते रहिए और जो वैरायटी आपको पसंद हो आसानी से आपके इलाके में मिल जाए उसकी आप बुआई कीजिए। तो ऐसी जानकारी आपको जल्दी ही वीडियो पर और भी मिलने वाली है, तो इसलिए रोज़ वीडियो देखिए, अब रोज़ ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे। धन्यवाद।